कि यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम भारत के शित्रफल की दिश्टी से 22 राज के बारे में आपको महत्पुन जानकारी देंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं भारत का 22 राज कौन है भारत का 22 राज मेघाले है मेघाले यानि मेघो का घर मेघ जोर आले ये जो थे कलकत्ता इंवर्सिटी के जोगराफिक एक परफेसर थे उन्होंने इस नाम को दिया था जिस पर काफी विबाद हुआ क्योंकि जो के राज हैं जिनको Seven Sisters कहा जाता है उनके नाम जैसे मीजो जन जाती के नाम पर मीजोडम नागा जन जाती के नाम पर नागा लैंड तो इसकर जो है मेघाले का अभी नाम वहां की किसी जन जाती पर होना चाहिए ऐसा नहीं करके उन्होंने मेघालय चुकि यहां दुनिया की सरवाधिक वर्सा होती है इसलिए इसका नाम जो है मेघालय रखा गया या भारत ही नहीं विस्तु का सबसे नमी वाला भूमी है नमी वाला अस्थान है क्योंकि आप जानते हैं कुछ दिन पहले तक मेघालय के चे पिरा कुझी से कुछ दूर जो है वहाँ पर चली गई है जिसको मासीन राम कहा जाता है वहाँ पर भिश्व की सरवाधिक वर्सा होती है तो हम कंप्यूटर महुदय को कहेंगे कि कंप्यूटर महुदय भारत के 22 वे राज्य के जो राज्य किये प्रतिक है उन्को आप प्रस्तूत करे, यहां प्रस्तूत करे, एस्टूडेंट, आप वीडियो को पॉस करके इसे देख सकते हैं, कम्प्यूटर में हो दे, मेघालय राज का मानचित्र जो है, आप यहां प्रस्तूत करने की किरपा करे, एस्टूडेंट, यह रहा मेघालय राज, यह है मेघालय राज का मानचित्र, आप अपने वीडियो को पॉस करके, मेघालय राज के मानचित्र को देख सकते हैं, तो इस्टुडेंट इसके बाद हम मेघाले से संबंधित महत्पुन जानकारियों के बारे में आपको बतलाएंगे तो इस्टुडेंट हम देखते हैं बारत के छेत्फल के दिष्टी से 22 बरे राज्य मेघाले के बारे में आज हम लोग कुछ महत्पुन बातों पर ध्यान डालेंगे सबसे पहले हम देखते हैं कि राज का नाम क्या है राज का नाम है मेघाले मेग आले मेग आले जो है दू सब्दों के मेल से बना है मेग जूड आले मेग यानि बादल और आले यानि घर यानि बादलों का जहां घर है या नामकरन कलकत्ता के जियोग्राफी डिपार्टमेंट के जो मुख प्रोफेसर थे डाक्टर एस्पी चटर जी ने किया था इसका नामकरन डाक्टर एस्पी चटर जी ने किया था मेग हाल है इस पर काफी विवाद हुआ था एस्पी चटर जी और कब किया गया था तो दो अप्रील 1970 को दो अप्रेल 1970 को एक घटना होई थी जिसमें मेगालय को असमराज से अलग करके एक स्वाथ छित्र के रूप में अस्थाफित किया गया था एक डेर था दो अप्रील 1970 लेकिन 11 जन्वरी 1972 को मेगालय को पुर्ण राज का दर्जा भारत सरकार के द्वारा दिया गया एक गारा जन्वरी मेगालय भारत का एक राज बना यह राज की चवहदी जब हम देखते हैं मेगालय की चवहदी सुडेंट आप ध्यान दिजेगा इसका नामकरन डाक्टर स्पी चठर जी के द्वारा किया गया था दो अप्रेल 1970 को मेगालय को स्वाथ छेत्र के रूप में असम से अलग किया गया और 11 जन्वरी 1972 को मेगालय को पुर्नराज का दर्जा भारत सरकार के द्वारा दिया गया इसकी चवहदी इसके उत्तर में जो है असाम है मेगालय के दक्षिन में बांगला देश है मेगालय के पूरब में भी असम है और मेगालय के पस्थिम में फिर बंगला देश है मेगालय की दो सीमा है बंगला देश के साथ और दो सीमा जो है वह असम के साथ सटी हुई है इसकी लंबाई जो है उत्तर से दक्षिन तक 300 किलो मिटर है और चोराई 100 किलो मिटर है यानि इसके लंबाई चोराई का जो अनुपात है वह तीन एक का है तीन लंबाई है और एक चोराई है जब हम मेघाले के अक्षांसिय विस्तार पर नजर डालते हैं तो पता चलता है कि मेघाले 20 डिगरी 20 डिगरी एक मिनट उत्री अक्षांसे 26 डिगरी पांच मिनट उत्री अक्षांस के बीच अवस्तित है मेघाल है 20 डिगरी 1 मिनाट उत्री अक्छान से 26 डिगरी 5 मिनाट उत्री अक्छान से बीच अवस्तित है देशांतरिये विस्तार जो है मेघाले का देशांतरिये विस्तार या 85 डिग्री 49 मिनट पुर्वी देशांतर से 92 डिग्री 52 मिनट पुर्वी देशांतर के बीच है मेघाले का छेत्रफल जो है वह 22,429 किलो मिटर स्कॉयर है 22,429 किलो मिटर स्कॉयर है छेत्रफल की दिश्टी से मेघाले भारत में 22 अस्थान का राज्य है 22 भारत के कुल छेत्रफल में मेघाले की जो हिस्सेदारी है वह जीरो दसमलो छो आठ परसेंट है इसका नाम करन डाक्टर इस्टी चतरजी जो भूगोल विभाग के प्रधान थे कलकत्ता इंवर्सिटी के उन्हों नहीं के द्वारा किया गया था जिस पर काफी विवाद हुआ इस विवाद में यह कहा गया कि जो सिबिन सिस्टर्स है यानि प्रवत्तर के जो साथ राज हैं वहां के निवास करने वाली जंजातियों के नाम पर उनका नाम रखा गया है मेगाले के साथ जो है यह कहां से नाम दे दिया गया चुकि वहां पर बरसाज ज्यादा होती थी इसलिए डाक्टर स्पी चतर जी ने इसका नाम करन मेगाले किया इस्थिति क्या है इसके आस पास कोई शमुद्र रेखा नहीं है यानि अस्थालरुद्ध है शमुद्र नहीं है इसके परमुख नदियां जो है वह है उमन गोत शूमेश्वरी शीम शांग मिघाले की परमुख नदियां है शीम शांग इनक्त्यूदू और कुलसी और सबसे लंबी नदि जो है वह सीम सांग सीम सांग मिघाले की सबसे लंबी नदि है हम स्टूडेंट हम अगले पराव की ओर बरते हैं आप वीडियो को पॉस्ट करें और मिघाले के बारे में जो मैंने चौदा मुख जानकारियां आपके सामने प्रस्तोत की है इसको नोट करें, आप वीडियो को पॉस करके इसे नोट कर सकते हैं, तो देखते हैं, पहरत के 22 वेराज में घाल है, के प्रमुक परवत कौन कौन है, तो प्रमुक परवत है, शीम, गारो खासी और जैंतिया, प्रमान्चल की पहारियों के नाम से जानी जाती है, गारो खासी और जैंतिया, यहां की जन जाती भी है, गारो खासी और जैंतिया, और यहां की सबसे उची छोटी का नाम है लूम सिलांग लूम शिलांग जिसकी उचाई जो है वह उनई सो अर्शट मिटर है यहां पर वन जो है मेघाले में वन की प्रतिसद जो है 70% के करीब जो है कुल भूमी के 70% में जो है जंगल है जिसका छेत्रफल जो है 94-96 किलोमीटर स्क्वाड है मेघाले की कुल जन संख्या 32,11,474 है छेत्रफल की दिश्टी से यह भारत में 22-वाबरा राज है भारत का 22-वाबरा राज है और भारत की कुल जन संख्या में इसकी हिस्सेदारी जो है 0.25% है मिजोरम का जन संख्या घनत जो है यहां एक किलोमीटर स्क्वाड छेत्र में 140 वेक्ती रहते हैं पर किलोमीटर स्क्वाड साक्षर्टा दर मेघाले का साक्षर्टा दर जो है 75.84% है और लिंगा अनपाथ जो है यहां 986 इस्तिरियों पर 1000 पुरुस्तिय संख्या है मतलब इस्तिरियों की संख्या जो है अभी तक हम लोगों ने जितने वी राज्यों के बारे में अध्यान किया तो लिंगा अनपाथ में हम लोगों ने देखा कि केरल को छोड़ कर बाकि सभी दाज्यों में इस्तिरियों की संख्या कम है मिघाले में तीन प्रमंडल हैं गारो खासी और जैंतिया एक नमबर में है गारो प्रमंडल दू नमबर में खासी और तीन नमबर में जैंतिया मतला है परवत का भी नाम गारो खासी जैंतिया प्रमंडल के भी नाम गारो खासी जैंतिया और यहां की तीनों जैंजातियों के नाम भी गारो खासी जैंतिया है चुकि जिन जिन छेत्रों में जैसे गारो जन जाती जिस छेत्र में है उसको गारो प्रमंदल कहा जाता है जहां खासी जन जाती की अधिकता है उसको खासी प्रमंदल और जहां पर जैंतिया आधिवासरों की संख्या अधिक है उसको जैंतिया प्रमंदल के नाम से जाना जात है कि मिघाले में कुल 11 जीले हैं 11 जीले हैं अनमंडल की संख्या जो है अभी तक जो स्वोर से हमको प्राप्थ हुआ है उसमें चार बताए गए हैं प्रखंडों की संख्या 46 है उत्तप्रव के कुछ राज्यों में बरतमान समय तक पंचायती राज बेवस्था लागू नहीं है इसलिए मैं यहां पंचायतों की का जिक्र नहीं कर रहा हूं यहां पर नगर निगम की संख्या नहीं है कोई नहीं है लेकिन नगर पालिका जो है दो है नगर पालिका दूठ को है मेगाला में दो नगर पालिकाँ है नगर निगम यहां पर नहीं थी विदान सभा सदस्क्यों की संख्या कुल जंसक्या साथ है लोक्ष्भा के लिए यहां से दो सदस्य चुने जाते हैं एक चेरा पूंजी से और दूसरा तुरा से दो-लोक्त आप वीडियो को पॉस्ट करें और इसे नोट करें अब हम लोग मेघाले से सम्मंदिक जो अगली जानकारी है अन्य महत्पुन जानकारी उसको साजा करेंगे तो आप इसे नोट करें स्टुडेंट देखते हैं मेघाले के बारे में अभी तक हम लोगों ने 31 प्रस्णों का उत्तर जो है हमने आपके सामने प्रस्तूत किया है अब देखते हैं मेघाले से राज सभा के लिए एक सर्दस्ट से आनिर्वाचन होता है मेघाले के राजिपाल जो है बरतमान में वून का नाम है गंगा परसाथ मेघाले के मुख मंत्री का नाम है कौन रोड संगमा कौन रोड शंगमा मेघाले के परतमान में विधान सभा के अध्यक्ष है आबू ताहीर अबू ताहीर मोंडल मेघाले उच्छ न्याले की अस्थापना जो हुई थी 23 मार्च 213 को हुई थी 23 मार्च 213 मेघाले उच्छ न्याले का मुख्याले सिलोंग है मेघाले उच्छ न्याले में बरतमान में न्याधिसों की संख्या जो है वह चार है एक मुख न्याधिस और तिन अनन्याधिस अभी परतमान में मेघाले उच्छ न्याले के मुख्याधिस है विश्वनात शुमादर विश्वनात शुमादर मेघाले की प्रसासनिक यानि एड्मिस्टेटिव विधाई यानि लेजिसलेटिव एउम्नियाईक यानि जूडिसियल कैपिटल जो है राजधानी वह सिलॉंग है मेघाले की आधिकारिक भासा अंग्रेजी है जबकि राजकिये भासा अंग्रेजी और खासी है खासी खासी और आजकिये पसु जो है चितकबरा चितकबरा तेन दुगा है मेघाले का राजकिये पक्षी जो है उसका नाम है पहारी मैना मेघाले का राजकिये फूल जो है लेडी चपल आर्किड है लेडी चपल स्लीपर आर्किड कहते हैं इसलिए हिंदी में लिख देना है लेडी चपल आर्किड मेघाले का राजकिये ब्रिक्स गमारी है गमारी को हम लोग अपने यहां गमहार कहते हैं मेघाले का राजकिये फल जो है एपी कोर्ट है यानि खुबानी खुबानी यानि एपी कोर्ट हिंदी में इसको खुबानी कहते हैं आप वीडियो को पॉस करें और इसे नोट करें अब मेघाले के बारे में थोड़ी सी जानकारी सेश रह गई है मैं वहाँ आपके सामने प्रस्तूत कर रहा हूँ मेघाले में भारत का और संसार का सबसे ज़्यादा वर्षा वाला अस्थान जो है उसका नाम है मासी निराम मासी निराम यहां और सतन 1150 सेंटी मीटर वर्षा वोती है भारत की सबसे स्वक्ष नदी अभी भारत में जितने भी नदियां है उन सभी नदियों का जाच किया गया तो सबसे स्वक्ष नदी जो है मेघाले में उपस्थित है उस नदी का नाम है उमन गोत यह भारत की सबसे स्वक्ष नदी है मेघाले का सबसे बड़ा नगर जो है सिलोंग है और मेघाले में राष्टिय राजमार्क की लंबाई जो है ग्यारा सो सत्तर किलो मिटर है मेघाले में भारत की सबसे लंबी प्राकृति गुफा है जिसको करेम लियत प्रह कहा जाता है करेम लियत प्रह और संसार का सबसे गिला स्थान यानि वेट लैंड जो है वो मेघाले है मेघाले का चेरा पूंजी मेघाले में दो लोग सबसे थे एक तूरा और एक चेरा पूंजी इसका भोगोलिक उपनाम मेघाले का है मेघो का आले और दूसरा है पुर्व का स्कॉट लैंड पुर्व का स्कॉट लैंड ये दो भोगोलिक उपनाम है मेघाले में रेल लाइन की कुल लंबाई जो है 19 किलो मिटर है इस्टुडेंट मैंने मेघाले राज से संबंदी जो महत्पुन परतियोगी परिछाओं के से संबंद में जो महत्पुन जानकारियां थी मैंने आपके समक्ष प्रस्तूत की अगर आपको मेघाले से संबंदी जानकारी जो है का वीडियो अच्छा लगे तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, सेर करें, शवस्क्राइब करें, धन्यवाद थे